जय हिंद दोस्तों, मैं शंभू नाइमा आपका हमारे चैनल Horti Mantra में स्वागत करता हूं। आज हम लेकर आए हैं horticulture की फ्रूट क्रॉप सीरीज़ में अगली क्रॉप एप्पल, हाँ, custard apple. अगली क्रॉप है हमारी custard apple, जिसे सीताफल भी कहा जाता है। हम्म, दोस्तों आपके लिए एक सूचना है कि हमने जो नोट्स तैयार किए हैं वो लगभग तीन से चार बुक को मिलाकर तैयार किए गए हैं। तो ये नोट्स आपको horticulture JRF के लिए कंप्लीट नोट्स माने जा सकते हैं। तो हम अपनी क्रॉप को आगे बढ़ाते हैं। Custard apple, जिसे सीताफल, जिसे सीताफल, शरीफा या फ्रूट ऑफ पुअर पीपल भी कहा जाता है। इसके बॉटनिकल नेम की बात करें तो जो custard apple का जो बॉटनिकल नेम है वो है annona squamosa, वो है annona squamosa इसका बॉटनिकल नेम है। फैमिली की बात की जाए तो अनोना की जो फैमिली है वो अनोनासी फैमिली से संबंधित है। ओरिजिन की बात करें तो जो ट्रॉपिकल अमेरिका है वो इसका सेंटर ऑफ ओरिजिन माना जाता है। क्रोमोसोम नंबर तो जो अनाना है या जो सीताफल है उसका जो क्रोमोसोम नंबर है वो टू एन बराबर चौदह होता है। Custard apple is a tropical plant. जो custard apple है बेसिकली ट्रॉपिकल प्लांट है और सेंसिटिव टू फ्रोस्ट। ये जो फ्रोस्ट है, पाला है, उसके प्रति अति संवेदनशील होता है, सेंसिटिव होता है, पाले से बहुत ज़्यादा ही प्रभावित होता है। It is a climacteric fruit, और ये क्लाइमेट्रिक फ्रूट है, मतलब इसके फलों की तुड़ाई के बाद भी इसको पकाया जा सकता है। Among the Annonaceae fruit, custard apple, among the Annonaceae fruit, custard apple is the most favourable in India. जो अनोनेसी फैमिली है या जो सीताफल की फैमिली है उसमें जो जितने भी प्रकार के फल होते हैं उसमें जो custard apple सीताफल है वो मोस्ट फेवरेबल है, वो सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला फल है। Cherimoya is preferred as sub tropical climate. जो चेरीमोया है ये सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट में होता है। जो चेरीमोया है ये सब ट्रॉपिक सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट में होता है, जबकि जो custard apple था वो ट्रॉपिकल क्लाइमेट का फ्रूट था। Cherimoya is considered to be the best fruit of Annonaceae family. जो चेरीमोया है ये अनोनेसी फैमिली का सबसे ही बेस्ट फल माना जाता है। Custard apple contain sugar twenty percent. जो custard apple है उसमें लगभग बीस प्रतिशत तक शक्कर पाई जाती है। जो शुगर कंटेंट है वो custard apple में लगभग बीस प्रतिशत तक होता है। Black heart is more commonly in in South India than North India. जो ब्लैक हार्ट है और वो किसमें जनरली उगाया जाता है, वो उगाया जाता है जनरली साउथ इंडिया में सबसे ज़्यादा उगाया जाता है, उसके बाद इसको नॉर्थ इंडिया में प्रेफर करते हैं।
Cherimoya is mostly restricted to Assam and hills of South India. जो चेरीमोया है इसकी जो खेती है केवल और केवल आसाम और जो साउथ इंडिया का जो पहाड़ी क्षेत्र है वहाँ तक ही ये सीमित है। जो इसकी चेरीमोया की खेती है केवल आसाम और जो हिली रीजन है साउथ इंडिया का बस वहाँ तक ही इसकी खेती सीमित है। फ्लोरिंग की बात करें तो इसमें जो फ्लोरिंग होती है वो सिंगली और रेयरली इन क्लस्टर। इसमें जो फ्लोरिंग होती है वो सिंगली होती है और कभी-कभी गुच्छों में इसमें फल जो फ्लोरिंग होती है, कभी जनरली तो जो फ्लोरिंग होगी वो सिंगल ही होगी, बाकी कभी-कभार इसमें गुच्छों में भी फ्लोरिंग हो जाती है। Fruit is formed by fusion of pistil and receptacle. जो फ्रूट है वो स्त्री केसर और जो रिसेप्टल्स हैं उन, उनका ही फॉर्मेशन किसे बनता है। टाइप ऑफ फ्रूट की बात करें तो जो अनोना का या सीताफल का जो फ्रूट है वो लार्ज फ्लैशी और एग्रीगेट फ्रूट, वो क्या है, वो एक प्रकार का एग्रीगेट फ्रूट है। एडिबल पोर्शन तो इसका जो खाया जाने वाला योग्य भाग है वो पेरिकार्प है। टाइप ऑफ पोलिनेशन की बात करें तो Custard apple में क्रॉस पोलिनेशन होता है। मोड ऑफ पोलिनेशन तो जो पोलिनेशन होता है वो बेसिकली हवा के द्वारा होता है जिसे एनोमोफिलस कहा जाता है। आर्टिफिशियल पोलिनेशन हैंड, जिसमें hand pollination recommended to get good fruit set, good fruit set के लिए उसमें हैंड पोलिनेशन भी किया जाता है। डाइकोगेमी, डाइकोगेमी मतलब भिन्न काल पक्वता, जिसमें जो मेल एंड फीमेल है वो अलग अलग टाइम में पकते हैं। तो इसमें प्रोटोगाइनी इज ऑब्जर्व इन अनोना, जो अनोना में जो अनोना की जो फैमिली है उसमें जनरली क्या पाई जाती है, प्रोटोगाइनी पाई जाती है, जिसमें जो, जो फीमेल प्लांट है वो पहले मैच्योर होता है, जबकि जो एक्सेप्ट अनोना म्यूरिकाटा, जो म्यूरिकाटा है उसमें प्रोटो एंड्री पाई जाती है, उसमें मेल पहले ओपन परिपक्व होता है अनोना म्यूरिकाटा में। Dichogamy is genetic factor and responsible for poor fruiting. जो डाइकोगेमी है वो पुअर फ्रूटिंग या पुअर फ्रूट सेट के लिए जिम्मेदार होता है। Annona seedless due to oval sterility, जो अनोना है जो सीताफल है वो उसका सीडलेस होने का कारण है ओवल स्टेरिलिटी। अगर ओवल स्टेरिलिटी उसमें होगी तो उसमें जो फ्रूट है वो सीडलेस बनेंगे। Cherimoya and Annona squamosa are graft compatible with Atemoya. जो अटेमोया इसकी स्पीसीज है उससे जो स्क्वेमोसा है और चेरीमोया है ये ग्राफ्ट कैपेटेबल होते हैं, कंपेटेबल होते हैं। Atemoya is considered as mandate fruit, जो अटेमोया है उसको मैंडेट फ्रूट भी कहा जाता है। सीड वेबिलिटी, तो जो अनोना की जो सीड वेबिलिटी या सीड वेबिलिटी होती है सीताफल की वो होती है तीन से चार वर्ष, और ये maximum among the fruit crop, सभी Fruit क्रॉप में जो अनोना है जो सीताफल है उसके बीच सबसे ज़्यादा समय तक उसमें जर्मिनेशन होना हो जाता है, मतलब ज़्यादा समय के बाद भी उसमें जर्मिनेशन हो सकता है, उसमें वेबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है Fruit क्रॉप में।
प्लांटिंग सिस्टम की बात करें तो इसमें जो प्लांटिंग सिस्टम यूज़ किया जाता है वो क्या जाता है, स्क्वायर सिस्टम और ट्रायंगुलर सिस्टम। स्क्वायर और ट्रायंगुलर सिस्टम इसमें यूज़ किया जाता है। स्पेसिंग की बात की जाए तो जो बेसिकली स्पेसिंग यूज़ किए थे पाँच गुणा पाँच मीटर और कहीं कहीं किसी बुक में आपको साढ़े चार इंटू साढ़े चार मीटर भी दे रखा हुआ मिलेगा। हार्वेस्टिंग स्टेज की बात करें तो हार्वेस्टिंग में changing of fruit colour into light green, जब जब फ्रूट का कलर वो लाइट ग्रीन से आ, मतलब ग्रीन से लाइट ग्रीन होने लगे और development of yellowish white into tubercle, उसके जो ट्यूबरकल्स हैं अगर उसमें येलो टू वाइट होने लगे तो मान लिया जाता है कि जो हार्वेस्ट जो उसकी हार्वेस्टिंग स्टेज आ चुकी है। Harvesting stage for long distance market, long distance market या ट्रांसपोर्ट के लिए उसको फर्म स्टेज जो कठोर वाली अवस्था पर ही हार्वेस्ट कर लिया जाता है, क्योंकि ये क्लाइमेट्रिक फ्रूट है जिसको बाद में पकाया जा सकता है। पीक हार्वेस्टिंग पीरियड, तो इसका जो बेसिकली हार्वेस्टिंग पीरियड होता है वो होता है अक्टूबर से नवंबर के दौरान अनोना के जो फ्लो फ्रूट है वो हमें प्राप्त होते हैं। स्टोरेज टेम्परेचर की बात कर ली जाए तो अनोना का जो स्टोरेज टेम्परेचर है वो होता है वो होता है पाँच से सात डिग्री सेल्सियस। ट्रेनिंग सिस्टम, तो अनोना में जो ट्रेनिंग सिस्टम यूज़ किया जाता है वो सिंगल स्टेम सिस्टम यूज़ किया जाता है, सिंगल स्टेम ट्रेनिंग सिस्टम इसमें यूज़ किया जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। स्पीसीज की बात करें तो इसमें जो कि सबसे पहली स्पीसीज है जिसको राम फल कहा जाता है, जिसको ब्लू हार्ट या ब्लू हार्ट भी कहा जाता है, जिसका जो साइंटिफिक नेम है वो है annona reticulata. वो क्या है, annona reticulata इसका साइंटिफिक नेम है और ये कॉमन रूट स्टॉक के रूप में इसको यूज़ किया जाता है। अगली स्पीसीज आती है लक्ष्मण फल, जिसको अटेमोया के नाम से जाना जाता है और अनोना अटेमोया इसका साइंटिफिक नेम है और ये एक नेचुरल हाइब्रिड है किसके इसमें annona squamosa into annona cherimoya के बीच में ये नेचुरल हाइब्रिड है। हनुमान फल जिसको चेरीमोया कहा जाता है, इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है अनोना चेरीमोला और आसाम, इसकी खेती आसाम और साउथ इंडिया की जो हिली रीजन है वहीं तक ही इसकी खेती सीमित है। अगली जो स्पीसीज आती है सोर एप्पल अनोना मेरोकाटा, जिसको लार्जेस्ट अनोना के नाम से भी जाना जाता है, यह अनोना लार्जेस्ट अनोना होता है। और पोंड एप्पल जिसे अनोना ग्रेब्रा के नाम से जाना जाता है और ये जो स्पीसीज है टेट्राप्लोइड स्पीसीज होती है अनोना फैमिली की। वेराइटी की बात करें तो बालानगर, काकरला पहाड़, Barbados seedling, Mahmudnagar, British Guiana, Washington, ये सब इनकी वेराइटी है। कौन कौन सी वेराइटी है तो बालानगर है, काकल्ला पहाड़ है, बारबाडोस सीडलिंग है, महमूद नगर है, ब्रिटिश गोयना है और वाशिंगटन इसकी वेराइटीज़ है। अब हाइब्रिड की बात करें तो अर्का सहान, हाइब्रिड में Arka Sahan less number of seed, इसमें 10 सीड प्रति 100 ग्राम में होते हैं, हाई ब्रिक्स कंटेंट 31 इसमें ब्रिक्स होता है और cross between Atemoya island and Atemoya Annona atemoya and Annona squamosa. अगली variety African Pride, it is cross between cherimoya into custard apple, ये चेरीमोया और Custard apple का क्रॉस है। पेस्ट एंड डिसीजेस की बात करें तो इसमें सबसे जो पहला लगता है वो लगता है fruit rot caused by Phytophthora citrophthora citrophthora और फाइटोफ्थोरा निक्टो निकोटियाना, फाइटोफ्थोरा निकोटियाना और फाइटोफ्थोरा सिट्रोफ्थोरा के कारण जो फ्रूट रोट है वो हो जाता है और ये Custard apple का मेजर डिसीज है। मिलीबग प्लानोकोकस पेसीफाइकस, पेसीफाइकस इसका जो साइंटिफिक नेम है और ये मोस्ट डिस्ट्रक्टिव पेस्ट है Custard apple का। फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर की बात करें सबसे पहला है stone fruit, remaining fruit turn brown, जो फ्रूट है वो टर्न ब्राउन हो जाता है और become hard is major physiological problem, और वो टर्न ब्राउन होके हार्ड हो जाता है। ये एक मेजर फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है Custard apple का। Woodiness prefer of seed pocket and gritty lumps, जो इसमें जो सीड पॉकेट है वो ग्रिटी और लम्स इन फ्लेश हो जाते हैं। ब्राउन पल्प, ब्राउन पल्प इसमें क्या है, जो पल्प है उसका डिसकलरेशन हो जाता है, जो पल्प है उसका पल्प का डिसकलरेशन हो जाता है। Tree decline caused by water shortage, अगर जो ट्री है वो मर जाते हैं किसके कारण, जो ट्री है वो सूख जाते हैं किसके कारण, वाटर सेनिस्टेशन मतलब जल भराव के कारण जो प्लांट है वो सूख जाते हैं। Poor fruit set is a problem in custard apple due to external and internal factor like dichogamy. जो पुअर फ्रूट सेट है वो जनरली किसके कारण होता है, वो डाइकोगेमी के कारण होता है, जिसमें जो मेल एंड फीमेल है वो अलग अलग टाइम में अगर परिपक्व होते हैं तो जो उसमें पुअर फ्रूट सेट होगा। धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और इसी प्रकार की वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।